हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन class 1st का Revision test paper सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पे क्या है, राइट द मिसिंग नंबर्स। आपको क्या करना है, यहाँ पे क्या करना है, जो मिसिंग नंबर्स है ना उनको आपको लिखना है। अब जैसे देखो यहाँ क्या लिख रखा है, 15, 12, बॉक्स, 6, बॉक्स और बॉक्स। और यहाँ क्या लिख रखा है, डिक्रीजिंग बाय 3। क्या करना है, डिक्रीजिंग करना है। अब जैसे देखो कम करना है, डिक्रीजिंग यानी कि <clears throat> जैसे देखो यहाँ पे 15 है, 15 के बाद कितना डिक्रीज करा इन्होंने, 12। अब टू फिफ्टीन है, 15 में कितना माइनस करा इन्होंने, 3 माइनस करा, तो कितना आया, 12। अब ऐसे 12 में कितना माइनस करोगे, 3, तो कितना आएगा, 9। फिर 9 में कितना माइनस करोगे, 6, ए, 3 माइनस करोगे तो कितना आएगा, 6। फिर कितना 6 में कितना डिक्रीज करोगे, 3, तो कितना आएगा, 3। और फिर कितना आ जाएगा, 0। तो ये कितना हो गया, डिक्रीज हो गया। कितना हो गया, डिक्रीज हो गया। अब देखो यहाँ पे क्या बोला है, इंक्रीजिंग बाय 10। क्या करना है, इंक्रीज करना है, मतलब बढ़ाना है। यहाँ ऊपर वाले में क्या करना था, डिक्रीज करना था, मतलब कम करना था, माइनस करना था। अब क्या करना है, इंक्रीज करना है। तो देखो ये कितना था, 0, 0 में कितना इंक्रीज करा, 10। अब ऐसे 10 में कितना इंक्रीज करेंगे, 10, तो कितना हो जाएगा, 20। फिर 20 के बाद 10 इंक्रीज करा तो 30, 30 के बाद वापस 10 इंक्रीज करा तो 40, 40 के बाद वापस 10 इंक्रीज करा तो 50। आया समझ में? अब देखो यहाँ पे क्या लिख रखा है, राइट द साइड्स। आपको साइड्स राइट करनी है। अब देखो यहाँ कितनी साइड्स है, 1 2 3 4। कितनी साइड्स है, 4। स्क्वायर बना हुआ है और कितनी साइड्स है, 4। तो अपन यहाँ कितना लिखेंगे, 4। अब ऐसे ही नेक्स्ट देखो यहाँ पे कितनी साइड्स है, 1 2 3 4। ये भी क्या है, रेक्टेंगल, और साइड्स कितनी है, 4। तो यहाँ पे भी अपन क्या लिखेंगे, 4। अब नेक्स्ट देखो ये क्या है, ट्राइंगल। अब ट्राइंगल में कितनी साइड्स है, 3, 1 2 3। तो यहाँ क्या लिखेंगे अपन, 3। अब देखो ये क्या है, सर्कल। अब क्या सर्कल में साइड्स है क्या, नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, 0। ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, next draw the hour ends in the clocks. अब आपको क्या करना है, क्लॉक्स में टाइम शो करना है। अब यहाँ पे कितना है बज रही, 4 ओ क्लॉक, मतलब 4 बज रही है। तो अपन क्या करोगे, 4 पे अपन ऐसे टिक कर देंगे। तो ये कितनी हो गई, 4 ओ क्लॉक। अब नेक्स्ट देखो यहाँ पे कितना बोला है, 7 ओ क्लॉक, मतलब कितनी बजनी है, 7। तो बड़ा कांटा तो 12 पे है ही से, अपन छोटा कांटा क्या पे कर देते हैं, 7 पे। आया समझ में? अब देखो यहाँ पे क्या है, fill in the box. 9 minus 8, 9 में से 8 जाएगा तो कितना बचेगा, 1। तो यहाँ पे लिखा है 1। अभी क्या है, 88 माइनस 33। आपको क्या करना है, 88 में से 33 माइनस करना है, तो कितना आएगा, 88 में से 33 माइनस करोगे तो कितना आएगा, 55। तो यहाँ क्या लिखा है, 55। अब देखो ये क्या है, 25 पैसे इक्वल टू 20 पैसे प्लस बॉक्स पैसे। अब इस बॉक्स में आपको क्या लिखना है, नंबर लिखना है। अब देखो ये क्या है, 25 पैसे और 20 पैसे तो दे रखे हैं। अब 20 पैसे में आप क्या प्लस करोगे कि वो ट्वेंटी फाइव पैसे बन जाए? तो ट्वेंटी पैसे में क्या प्लस करोगे? फाइव पैसे तो वो क्या बन जाएगा? ट्वेंटी फाइव पैसे। तो मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया? फाइव पैसे। तो ट्वेंटी ट्वेंटी में अगर फाइव प्लस करेंगे तो क्या बन जाएगा? ट्वेंटी फाइव पैसे। अब ऐसे ही फिफ्टी पैसे, अब ट्वेंटी फाइव पैसे तो दे रखा है, अब ट्वेंटी फाइव पैसे में और ट्वेंटी फाइव पैसे प्लस कर देंगे तो क्या बन जाएगा? फिफ्टी पैसे। अब my classroom is foot span wide, जो आपकी क्लासरूम है उसको फुट स्पान से आपको क्या करना है? मेजर करना है। तो अगर आप उसको मेजर करोगे तो वो फुट स्पान कितना आएगा? थर्टी। कितना आएगा? थर्टी। तो मैंने यहाँ पे लिखा है थर्टी। अब आपका जो सोफा है इस क्यूबिट्स लॉन्ग, वो क्यूबिट्स में कितना लॉन्ग है? तो अपन ने कितना लिखा? फोर। आया समझ में? अब देखो नेक्स्ट क्या है? सब्ट्रैक्ट the following. आपको क्या करना है? सब्ट्रैक्ट करना है। तो देखो सब्ट्रैक्ट कहाँ से करते हैं? बैक साइड से, पीछे से आपको पता है। तो ये भी नाइन है और ये भी नाइन है। नाइन में से नाइन गया तो ज़ीरो। अब टू में से वन जाएगा तो कितना बचेगा? वन। अब ऐसे ही यहाँ पे नेक्स्ट देखो, यहाँ पे क्या लिखा है? सिक्स और सिक्स। सिक्स में से सिक्स गया तो ज़ीरो। अब यहाँ पे क्या है? फाइव और टू। फाइव में से आपको कितना माइनस करना है? टू। तो फाइव में से टू माइनस करोगे तो कितना बचेगा? थ्री। तो यहाँ पे लिखा थ्री। अब ऐसे ही नेक्स्ट देखो, यहाँ पे क्या है? ज़ीरो और ज़ीरो। तो ज़ीरो में से ज़ीरो जाएगा तो ज़ीरो। फिर क्या है? नाइन माइनस टू। तो नाइन में से अगर आप टू माइनस करोगे, या आपके पास नाइन चॉकलेट है और आपने टू चॉकलेट खा ली, तो आपके पास कितनी चॉकलेट बचेगी? सेवन। तो आप यहाँ कितना लिखोगे? सेवन। अब ये क्या है? थ्री। थ्री में से क्या ज़ीरो माइनस होगा क्या? नहीं होगा, तो क्या बचेगा? थ्री का थ्री। और नाइन में से नाइन गया तो ज़ीरो। अब ऐसे ही एट है, एट में से ज़ीरो माइनस तो होगा नहीं, तो क्या बचेगा? एट। और फोर में से टू गया तो टू। तो ये कितना हो गया? ट्वेंटी एट आया। अभी आपने क्या करा, आपकी जो बुक में जो था Revision test paper वो आपने अभी सॉल्व करा। अब इसको आप ऐसे ही इसको सॉल्व करके देखना, ठीक है। Thank you and have a nice day.